लोगों को मैं सच्ची घटना बताने जा रहा हूँ। कैसे आठ दरिंदे चलती ट्रेन नवविवाहिता पत्नी के साथ पति के सामने बारी बारी से, जी हाँ आप देख रहे raushanvlogs घटना है, मैं रौशन Lucknow से मुम्बई जाने वाली Pushpak express sleeper bogie D two की अपने निर्धारित समय से Lucknow से पुष्पक एक्सप्रेस खुलती है और जिस जिस स्टेशन पे तय होता है निर्धारित समय पे पुष्पक एक्सप्रेस पहुंचती है। इसी क्रम में पुष्पक एक्सप्रेस जो एक महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में इगतपुरी स्टेशन आती है, वहां पे भी निर्धारित समय रात के आठ बजे पुष्पक एक्सप्रेस ट्रेन रुकती है। रुकने के बाद यात्री लोग स्टेशन पे उतरते हैं, जैसा कि आप लोग देखे भी होइएगा, चाहे आप भी ट्रेन में सफ़र किए होंगे तो देखे होइएगा, जैसे स्टेशन का इंतज़ार करते रहते, जैसे आए तो पानी ले, नाश्ता ले, खाना ले, चाय ले। इसी तरह उस दिन भी लोग उतरे और उतरने के बाद सब अपना चाय पानी खाना वगैरह लेके फिर बोगी में चले गए, आई मीन अपने अपने सीट पे चले गए। जैसे सीट पे गए और ट्रेन जैसे ही खुलने वाली होती है मुम्बई के लिए, इसी में आठ लड़के एंटर कर स्लीपर बोगी के डी टू में। मैं आपको बता दूं, स्लीपर बोगी के डी टू में ओनली उन्नीस पैसेंजर ही बैठे होते हैं। जैसे ट्रेन खुलती है, ट्रेन अपने मस्ती में होते हैं, मतलब स्पीड में होता है, ऐसे डी टू बोगी में घुसते हैं, सबको बारी बारी से मोबाइल, चैन, पैसे वगैरह ये सब लूटना शुरू कर देते हैं, क्योंकि वो आठों गुंडे होते हैं, क्रिमिनल होते हैं और आठों के पास असला होता है, आई मीन हथियार होता है, और सबको धमका डरा के कि अगर नहीं सामान दोगे तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। और रहा बात तो जान किसकी प्यारी नहीं है, जान तो सभी को प्यारी है। पूरे पैसेंजर से मोबाइल वगैरह, चैन ये सब लूट लेते हैं। लूटने के बाद वो आठों लुटेरे जो होते हैं वो गेट के पास खड़े रहते हैं। गेट के पास खड़े रहते हैं क्योंकि अगला स्टेशन आए ताकि मैं उतर जाऊं, क्योंकि उसको तो लूटा हुआ हो गया रहता है। इसी क्रम में एक लुटेरे को नज़र जाता है नवविवाहिता शादी जोड़े पे, जहाँ पे एक नई नवेली दुल्हन बीस साल की होती है, अपने पति के साथ बैठी रहती है। तभी ये लुटेरा होता है उसके साथ गंदी हरकत करता है, गंदी हरकत करता है। उसी क्रम में वो जो दुल्हन होती है नई नवेली, वो विरोध करता है, इसको डांटता है गंदे गंदे। फिर ये इशारा करते हैं, क्योंकि ये आठों लुटेरे नशे में होते हैं। उसके बाद जाके क्या होता है, जैसे बात आगे बढ़ता है, उसका हस्बैंड देखता है तो हस्बैंड उसको बोलता है। इसी क्रम में क्या करता है, ये आठों जाके उसके हस्बैंड को पीट देता है और बढ़िया से पीटने के बाद दो उसमें से जो आठ लुटेरे होते हैं, दो लुटेरे बोगी के दोनों साइड में गेट पे चले जाते हैं, दो लुटेरे, ताकि दूसरे वाले बोगी के लोग नहीं इस बोगी में आ सके इसके लिए। उसके बाद ट्रेन अपनी मस्ती में होती है, रफ्तार में चलती रहती है।
बारी बारी से उस दुल्हन को उसके पति के सामने नग्न करके उसके साथ बारी बारी से आप समझ सकते हैं रेप किया जाता है। फिर जैसे एक जाता है तो फिर एक आता है। ऐसे क्रम में बाकी के जो पैसेंजर लोग बैठे होते हैं वो विरोध करने की कोशिश करता है तो उसको भी पिटाई लगता है। एक पैसेंजर चैन खींचने की कोशिश करता है तो उसको भी धके पीट देता है बढ़िया से। इसी क्रम में बाकी जो पैसेंजर होते वो मूक दर्शक होते हैं, अपना चेहरा छुपा के और इधर जो है लुटेरे लोग उस नवविवाहिता के साथ रेप कर रहे होते हैं। जो पैसेंजर है वो करे तो करे क्या, पैसेंजर लोग अपना मुख छिपा के कुछ नहीं कर रहे हैं, बस औरत चिल्ला रही है, पति भी चिल्ला रहा है। पति को इतना मारा हुआ कि पति बेहोश हो चुका है, फिर भी बोला मैं पैर पकड़ता हूँ छोड़ दीजिए, लेकिन ये दरिंदे सुनने वाले कहाँ है। इसी क्रम में अब पैसेंजर के पास मोबाइल भी नहीं है जो कॉल करे, क्योंकि मोबाइल तो लुटेरे लोग ने छीन रखा है, तो करे तो करे क्या। फाइनली इगतपुरी के बाद अगला स्टॉपेज कसारा आता है। जैसे ही कसारा स्टेशन आने वाला होता है, स्टेशन पे ही जीआरपी की जवान होती है। एक पैसेंजर इशारा करता है, जीआरपी समझ जाता है। जीआरपी अपनी टीम के साथ जैसे आता है, जैसे बोगी में पहुंचता है तो संजोग से चार जो दरिंदे होते हैं वो पकड़ा जाते हैं। उसमें से चार दरिंदे भागने में कामयाब हो जाते हैं। फटाफट जीआरपी की टीम वो नई नवेली दुल्हन को प्लस उसके हस्बैंड को हॉस्पिटल ले जाता है, हॉस्पिटल भर्ती कराता है। इधर चारों दरिंदे को जीआरपी की जवान पकड़ के ले जाते हैं, पूछताछ होती है, उसमें वो कबूल करते हैं, फिर उसको सलाखों के पीछे करते हैं। ये घटना 2021 की 8 अक्टूबर की है और ये एक सच्ची घटना है जो इगतपुरी में हुआ। इस घटना से बस हम लोगों को, आप लोगों को सीख लेने की ज़रूरत है कि जो लोग ट्रेन के सफ़र से अनजान हैं, ताकि इस घटना को सुने देखे तो वो सतर्क होके चले। बस मेरा मकसद किसी का दिल दुखाना नहीं। कैसा लगा आप लोग प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं फिर एक नए एपिसोड के साथ।